बच्चों, ब्लैक बॉडी रेडिएशन में हमने देखा कि किस तरह से जब ब्लैक बॉडी के टेम्परेचर को हम बढ़ाते हैं तो उच्च ऊर्जा के संगत जो तरंग दैर्ध्य है, लैम्डा एम का मान है, वो कम होते जाता है। प्रैक्टिकली इसको देखें तो आप जब लोहार के पास जाएंगे या कहीं भी इंडस्ट्री में कोई भी लोहे के छड़ को अगर गर्म करते हैं तो लोहे का छड़ सबसे पहले रेड कलर का होता है, लाल कलर का, और गर्म करते हैं तो नारंगी कलर का दिखाई देगा, और गर्म करेंगे तो कैसा दिखाई देगा, पीला, फिर और गर्म करेंगे तो नीला दिखाई देगा। इस तरह से गर्म करते जाएंगे तो उसका जो रंग है लाल, नारंगी, पीला, नीला, इस तरह से होते जाएगा। ऐसा क्यों? क्योंकि टेम्परेचर देखिए हम बढ़ा रहे हैं तो जैसा कि ब्लैक बॉडी रेडिएशन में हमने देखा था, उसी के अनुरूप यहाँ जो उच्च ऊर्जा के संगत उसका जो तरंग दैर्ध्य है उसका मान कम होते जा रहा है। सबसे पहले लाल, लाल का तरंग दैर्ध्य सबसे ज़्यादा है। जब हम तापमान को बढ़ाए तो कैसा दिखा, नारंगी, नारंगी का तरंग दैर्ध्य लाल से थोड़ा कम है। तापमान को और बढ़ाए तो नारंगी से कैसा हुआ, पीला। तापमान को और बढ़ाए तो पीला से कैसा हुआ, नीला। नीला का तरंग दैर्ध्य सबसे कम है। तो तापमान को बढ़ा रहे हैं तो जो उच्च ऊर्जा के संगत जो तरंग दैर्ध्य है उसका मान कम होते जा रहा है। देखिए जब वो लाल रंग का दिखाई दे रहा है तो असल में वहाँ पर लगभग सभी, अ, तरंग दैर्ध्य के विकिरण निकल रहे हैं, लेकिन लाल रंग सबसे ज़्यादा वहाँ एमिट कर रहा है, इसी लाल दिखाई दे रहा है। लाल दिखाई दे रहा है का मतलब ये नहीं है कि सिर्फ लाल रंग का तरंग दैर्ध्य ही वहाँ पर निकल रहा है, या फिर पीला दिखाई दे रहा है तो ये नहीं कि सिर्फ पीला रंग का जो तरंग दैर्ध्य ही वहाँ पर एमिट हो रहा है। अ, जैसे कि ग्राफ में देख सकते हैं, जो डेल एम है वो सबसे ज़्यादा है, मतलब उच्च ऊर्जा के संगत एक पीक तरंग दैर्ध्य आपको प्राप्त होगा। मतलब पीला या नीला जो दिखाई दे रहा है वो पीक तरंग दैर्ध्य है, वो उच्च ऊर्जा के संगत का तरंग दैर्ध्य है, मतलब वो तरंग दैर्ध्य जो है सबसे ज़्यादा मात्रा में निकल रही है, उसकी तीव्रता सबसे ज़्यादा है।
और जैसे जैसे तापमान को बढ़ाते हैं तो उच्च तीव्रता की, सबसे ज़्यादा तीव्रता की और तरंग दैर्ध्य का मान कम होते जाता है, जैसा कि ये ग्राफ में आप देख सकते हैं और हम अभी प्रैक्टिकली भी इसको देखें। तो ये जो नियम है ये जाके वीन के विस्थापन नियम में लैंड करता है। सबसे पहले इस चीज़ को वीन नामक वैज्ञानिक जो है पर्सिया के भौतिकविद थे, अठारह सौ चौरानवे में विल्हेम वीन नामक वैज्ञानिक ने इसका अध्ययन किया और उन्होंने नियम दिया कि कृष्णिका से उत्सर्जित अधिकतम ऊर्जा के संगत तरंग दैर्ध्य उसके परम ताप के व्युत्क्रमानुपाती होता है। मतलब जो डेल एम है, जो उच्च ऊर्जा के संगत जो तरंग दैर्ध्य है, उसकी परम ताप के व्युत्क्रमानुपाती होगा। परम ताप जितना बढ़ेगा, जो उच्च ऊर्जा के संगत तरंग दैर्ध्य डेल एम है वो उतना कम होगा, जैसा कि हमने अभी देखा। तो किसी कृष्णिका का परम ताप अगर टी है और उससे उत्सर्जित अधिकतम ऊर्जा के संगत तरंग दैर्ध्य डेल एम है, तो वीन के स्थापन नियम के अनुसार डेल एम प्रोपोर्शनल टी हो जाएगा वन बाई टी, मतलब डेल एम व्युत्क्रमानुपाती एक बटे परम ताप के। बराबर करने के लिए एक नियतांक यहाँ लगाएंगे बी, तो डेल एम बराबर बी बाई टी और डेल एम इंटू टी बराबर बी, इस तरह से ये हो जाएगा। यहाँ पर जो बी है ये एक अनुपातिक नियतांक है जिसे वीन का नियतांक कहते हैं और इसका जो मान है दो दशमलव आठ आठ चार गुणित दस की घात ऋण तीन मीटर केल्विन होता है। इसे आपको याद रखना है क्योंकि जब न्यूमेरिकल्स आएंगे तो ये मान का उपयोग करके आप न्यूमेरिकल बना सकते हैं। बच्चों, ये जो वीन का जो विस्थापन नियम है ये बहुत ही महत्वपूर्ण है। इसकी सहायता से हम जैसे दूर में कोई ऑब्जेक्ट है उसको सिर्फ हम देख पा रहे हैं और उससे विकिरण निकल रही है और उसको देख पा रहे हैं, जैसे कि स्टार्स हो गए या सन हो गया, है ना, उस तरह से खगोलीय पिंड हो गए, तो उसका हम टेम्परेचर ज्ञात कर सकते हैं। आपको अगर सूर्य का तापमान ज्ञात करना है तो आप सूर्य पे तो जा नहीं सकते कि सूर्य पे गए और वहाँ थर्मामीटर लगा के उसका टेम्परेचर देख लिए। तो यहाँ पर वीन के विस्थापन नियम से हम सूर्य का टेम्परेचर निकाल सकते हैं। जैसे हम अगर सूर्य का टेम्परेचर निकालना चाहें तो हमें ये पता है कि सूर्य से जो विकिरणें आती हैं उसमें अधिकतम ऊर्जा के संगत जिस तरंग दैर्ध्य का विकिरण आता है वो तरंग दैर्ध्य है डेल एम का, सूर्य के लिए डेल एम का मान होता है चार हज़ार सात सौ तिरपन गुणित दस की घात ऋण दस, मतलब चार हज़ार सात सौ तिरपन एंगस्ट्रॉन्ग। ये सूर्य के लिए डेल एम का मान प्राप्त होता है। और वीन नियतांक जो है उसका मान हमें पता है दो दशमलव आठ आठ चार गुणित दस की घात ऋण तीन मीटर केल्विन। तो सूत्र से जो वीन का जो सूत्र है del M into T equal to B से हम टी का वैल्यू अगर निकालना चाहें तो T equal to B by del M, तो बी का मान हम रख देंगे दो दशमलव आठ आठ चार गुणी दस की घात ऋण तीन और डेल एम का वैल्यू सूर्य के लिए चार हज़ार सात सौ तिरपन गुणित दस की घात ऋण दस। तो इसको सॉल्व करेंगे तो हमारे पास आता है छः हज़ार अड़सठ केल्विन। सूर्य की सतह का ताप छः हज़ार अड़सठ केल्विन। ये थोड़ा सा ज़्यादा है। एक्चुअल में जो सूर्य का एक्चुअल ताप होता है छः हज़ार केल्विन के आसपास होता है। और इस ज़्यादा क्यों आया? क्योंकि ये जो सूत्र है असल में ये कंप्लीट ब्लैक बॉडी संपूर्ण कृष्णिका के लिए ये वैलिड है। तो थोड़ा सा डिफरेंट आता है, पर ठीक है, क्योंकि दूर में कोई चीज़ है और उसका अप्रोक्सीमेट वैल्यू लगभग मान भी हमें प्राप्त होता है तो वो भी हमारे लिए महत्वपूर्ण है। अच्छा, और एक हम सवाल देखते हैं कि अगर हमारे पास दो तारे हैं, एक तारा थोड़ा सा ब्लूइश दिखाई दे रहा है, मतलब नीलिमा, नीला कलर का दिखाई दे रहा है, हल्का नीला टाइप का दिखाई दे रहा है, और एक तारा जो है वो येलो कलर का, मतलब थोड़ा पीला रंग का दिखाई दे रहा है। तो हमें बताना है कि कौन सा तारा जो है, कौन से तारे का तापमान ज़्यादा होगा। तो विन का नियम जैसे हम लगाएंगे तो del M proportional to one by T से हम ब्लूइश जो तारा दिख रहा है उसके लिए इस समीकरण को अगर लिखना चाहें तो लैम्डा बी, बी कर देते हैं, यहाँ पर ब्लूइश तारे के लिए proportional T, proportional to one by T B कर देते हैं। हम मान लेते हैं कि जो ब्लूइश तारे का जो तापमान है टी बी है और उसका, उससे जो अधिकतम ऊर्जा के संगत जो तरंग दैर्ध्य निकल रहा है वो लैम्डा बी है, तब lambda B proportional to one by T B होगा। और येलो तारे के लिए, मतलब जो येलोइश जो थोड़ा पीला टाइप का तारा दिख रहा है उसके लिए उस सूत्र को लिखना चाहें तो उस पीले तारे में जो उच्च ऊर्जा के संगत जो तरंग दैर्ध्य है वो अगर लैम्डा वाई है और तारे का तापमान अगर टी वाई है तब lambda Y proportional to one by T Y. अब इसमें लैम्डा बी और लैम्डा वाई को जब हम एक दूसरे से भाग देते हैं, लैम्डा बी से लैम्डा वाई को भाग देते हैं तो हमारे, हमें मिलेगा लैम्डा बी बटे लैम्डा वाई बराबर टी वाई बटे टी बी।
अब बच्चों, जो ब्लू कलर का जो तरंग दैर्ध्य है वो वाई कलर के तरंग दैर्ध्य से कम होता है। जो सात रंग के जो विकिरण हमें दृश्य प्रकाश में जो सात रंग के विकिरण प्राप्त होते हैं, उसमें से जो नीले कलर का जो तरंग दैर्ध्य है वो कम होगा पीले कलर से, क्योंकि बैजानी हपीनाला है ना होता है, बैजानी हपीनाला है विबग्योर, उसमें सबसे ज़्यादा तरंग दैर्ध्य रेड का होता है, और उससे कम होते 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 सबसे कम तरंग दैर्ध्य किसका होता है, बैंगनी का होता है। तो अगर हम ब्लू और ब्लू और येलो को देखें तो ब्लू कलर का जो तरंग दैर्ध्य है वो कम होगा कंपेयर टू वाई कलर के तरंग दैर्ध्य से। तो अगर ब्लू कलर का तरंग दैर्ध्य अगर कम है वाई रंग से, तो यहाँ पर टी वाई जो है वो कम होगा टी बी से, मतलब temperature of Y, temperature of yellow star कम होगा टेम्परेचर ऑफ ब्लू स्टार से। मतलब जो तारा नीले कलर का दिखाई दे रहा है, थोड़ा सा नीला टोन लिए हुए है, उसका टेम्परेचर ज़्यादा होगा, और जो तारा येलो टोन लिए हुए है उसका टेम्परेचर और नीले कलर का जो तारा नीले टोन का जो दिखाई दे रहा है उससे कम होगा। इसको आप प्रैक्टिकली भी देख सकते हैं। अच्छा, हमारे छत्तीसगढ़ में जो है एक नांगर तारा होता है। नांगर तारा ये देखिए इस तरह का होता है। असल में जो नांगर तारा बोलते हैं ना, ये ओरियन कॉन्स्टेलेशन का हिस्सा है, ओरियन तारामंडल का हिस्सा है। तो ये नांगर तारा में आपको ये विकर्ण में इसके जो चारों तरफ जो चार तारे हैं उसके विकर्ण में दो तारे आपको दिखाई देंगे उसके विकर्ण में। तो उसमें से एक तारा को आप ध्यान से देखेंगे जिसका नाम रीगल है, वो आपको थोड़ा सा ब्लू स्टोन लिए दिखाई देगा। और एक तारा को देखेंगे जो नीचे में है वो थोड़ा सा येलो स्टोन लेके दिखाई देगा। जो जो ब्लू स्टोन लिए जो तारा है उसको रीगल नाम है उसका, उसका टेम्परेचर ज़्यादा है। और जो येलो स्टोन मतलब वो पीला कलर का टोन लिए जो तारा दिखाई दे रहा है आपको, उसका नाम है बीटल जूस। वो एक लाल दानव तारा है। लाल दानव तारा के बारे में आपने पढ़ा होगा, तो इसका टेम्परेचर जो है कम होगा। तो ये आप जो है प्रैक्टिकली आप इसको देख सकते हैं। बच्चों, ब्लैक बॉडी रेडिएशन में हमने और एक चीज़ देखा था, वो क्या था कि जैसे टेम्परेचर को बढ़ाते थे तो जो संपूर्ण ऊर्जा है उस पिंड द्वारा जो विकिरित संपूर्ण ऊर्जा है उसका मान बहुत ज़्यादा बढ़ जाता था। और हमने देखा था जो संपूर्ण ऊर्जा है वो टेम्परेचर के चतुर्थ घात के अनुक्रमानुपाती होता था। मतलब टेम्परेचर को बढ़ाए तो जो संपूर्ण ऊर्जा है वो बहुत ज़्यादा बढ़ता था। जो जो उस तरह से जो ग्राफ यहाँ पर जो आप देख पा रहे हैं उसका जो एरिया है वो संपूर्ण ऊर्जा को बताता था।
संपूर्ण ऊर्जा को बताता है जो एरिया है, ग्राफ मतलब जो वितरण वक्र है और जो लैम्डा अक्ष के बीच का जो ग्राफ है वो संपूर्ण ऊर्जा को बताता है, कृष्ण पिंड द्वारा विकिरित संपूर्ण ऊर्जा को। तो टेम्परेचर को बढ़ाने से संपूर्ण ऊर्जा बहुत ज़्यादा मात्रा में बढ़ती है। और ये इसका जो है समीकरण कैसे बनेगा, किस मतलब नियम के अनुरूप बढ़ती है, तो वो जो संपूर्ण ऊर्जा है वो टेम्परेचर के चतुर्थ घात के अनुक्रमानुपाती होता है। इस नियम को स्टीफन बोल्ट्जमैन का नियम कहते हैं। और सबसे पहले सन सत्रह में जो रूसी वैज्ञानिक जोसेफ स्टीफन थे, उन्होंने प्रयोग से, प्रयोग करके प्रयोगात्मक रूप से इस नियम को साबित किया। उसके बाद उनके जो शिष्य रहे सन अठारह सौ चौरासी में स्टीफन के शिष्य रहे लुडविग बोल्ट्जमैन, उन्होंने ऊष्मागतिकी के नियम के द्वारा इस नियम को थियोरेटिकली साबित किया। तो ये नियम क्या कहता है, जैसे कि मैंने बताया कि इस नियम के अनुसार किसी कृष्णिका के प्रति एकांक क्षेत्रफल से प्रति सेकंड उत्सर्जित विकिरण ऊर्जा उसके परम ताप के चतुर्थ घात के अनुक्रमानुपाती होती है। अगर कोई कृष्णिका है और उसका जो परम ताप टी है और उससे विकिरित संपूर्ण ऊर्जा अगर ई है तो ई प्रोपोर्शनल टी होगा टी का घात चार, ई प्रोपोर्शनल टू टी का घात चार। बराबर करने के लिए एक नियतांक लगाएंगे सिग्मा, तो ई बराबर हो जाएगा सिग्मा गुणित टी का घात चार। बच्चों यहाँ जो सिग्मा है इसको कहते हैं हम स्टीफन बोल्ट्जमैन नियतांक। ये एक आनुपातिक नियतांक है जिसको हम क्या कहेंगे, स्टीफन बोल्ट्जमैन नियतांक। अब इसका हम मात्रक देख लेते हैं कि सिग्मा का मात्रक क्या होगा, क्योंकि सवालों में आपके इसका मात्रक पूछा जा सकता है। तो ई का ई बराबर सिग्मा गुणित टी का घात चार से सिग्मा बराबर हो जाएगा ई बटे टी का घात चार। तो यहाँ पर हम सिग्मा का मात्रक निकाल सकते हैं। तो ई का मात्रक बटे टी का मात्रक मतलब ताप का मात्रक का घात चार। तो ई का मात्रक, ई क्या है, ऊर्जा, जो विकिरित ऊर्जा है प्रति एकांक क्षेत्रफल और प्रति सेकंड। तो ये एक तरह से उत्सर्जन क्षमता है। तो उत्सर्जन क्षमता का मात्रक हमने देखा था, है ना, पहले हम निकाल चुके हैं पहले के लेक्चर में। तो ई का मात्रक मतलब उत्सर्जन क्षमता का मात्रक यहाँ रख देंगे, क्या होता है, जूल प्रति मीटर स्क्वायर गुणित सेकेंड। और टी का मात्रक मतलब ताप का मात्रक केल्विन का घात चार। अच्छा, जूल प्रति सेकंड को हम वाट लिख सकते हैं, तो ऊपर में क्या हो जाएगा? वाट प्रति मीटर स्क्वायर, और फिर नीचे में क्या हो जाएगा? केल्विन का घात चार, मतलब के का घात चार। तो इस प्रकार से क्या आ जाएगा? वाट प्रति मीटर स्क्वायर गुणित केल्विन का घात चार। तो ये इसका आ, सिग्मा का ये मात्रक होता है। इसका जो एसआई में स्टीफन नियतांक का जो मान होता है ये होता है पाँच दशमलव छः सात गुणित दस की घात ऋण आठ वाट प्रति मीटर स्क्वायर गुणित के का पावर फोर। ये आपको मान जो है याद रखना है, क्योंकि परीक्षाओं में जो है जो आंकिक प्रश्न होते हैं उसमें इसका उपयोग होता है। अब आइए हम इसका विमीय सूत्र भी देख लेते हैं, क्योंकि विमीय सूत्र भी हो सकता है पूछा जाए परीक्षाओं में, और हमें जानना चाहिए विमीय सूत्र कुछ कुछ चीज़ों का। तो विमीय सूत्र सिग्मा का क्या हो जाएगा? सूत्र है सिग्मा बराबर ई बटे टी का घात चार। तो ई मतलब कि जैसे कि मैंने पहले कहा उत्सर्जन क्षमता, उसका हम मात्रक और विमीय सूत्र दोनों देख चुके हैं। तो ई का विमीय सूत्र देखिए क्या होगा, एम एल का स्क्वायर टी का पावर माइनस टू बटे एल का घात दो गुणित टी। तो ये ई का विमीय सूत्र हो गया। और टी का क्या हो जाएगा, टी का टी का घात चार, उसका विमीय सूत्र मतलब टेम्परेचर का घात चार मतलब के का पावर फोर। तो इसको हम सॉल्व करेंगे तो सिग्मा का विमीय सूत्र हमें मिल जाएगा एम एल का पावर जीरो, टी का पावर माइनस थ्री और के का पावर माइनस फोर। अगर आपको उत्सर्जन क्षमता का विमीय सूत्र पता है जो कि एम एल का पावर जीरो टी का पावर माइनस थ्री होता है, तो उसमें सीधा सीधा आप के का पावर माइनस फोर लगा दीजिए, तो क्या बन जाएगा ये जो स्टीफन नियतांक है उसका आपको विमीय सूत्र ये बन जाएगा ये। तो इस तरह से आप उत्सर्जन क्षमता का अगर विमीय सूत्र आपको पता है तो उसमें सिर्फ के का पावर माइनस फोर जोड़ के आप जो है स्टीफन नियतांक का जो है विमीय सूत्र आप ज्ञात कर सकते हैं। अच्छा, ये जो स्टीफन का जो नियम है ये केवल संपूर्ण कृष्णिका के लिए ही सत्य है, और अगर हमारे पास ऐसा कोई पिंड है जो पूर्णतः कृष्णिका नहीं है तब हम क्या करेंगे? तब जो समीकरण एक था, मतलब कि ये E बराबर सिग्मा टी का पावर फोर, उसमें हम एप्सिलॉन लगा देंगे। जहाँ एप्सिलॉन क्या है? एप्सिलॉन उस पिंड की एमिसिविटी है, उत्सर्जकता है। तो किसी पिंड के लिए अगर इस सूत्र का इस्तेमाल करना चाहें तो ये हो जाएगा E बराबर एप्सिलॉन गुणित सिग्मा गुणित टी का पावर फोर।
अच्छा, अगर कोई कृष्णिका ऐसा है जिसके संपूर्ण जो क्षेत्रफल है उससे विकिरित ऊर्जा हमें ज्ञात करना है, मतलब यहाँ प्रति एकांक क्षेत्रफल वाली बात नहीं है, संपूर्ण क्षेत्रफल से ज्ञात करना है और संपूर्ण क्षेत्रफल है ए। तब समीकरण नंबर एक में आ, हम ए लगा देंगे। अगर संपूर्ण क्षेत्रफल ए है तब उसमें ए लगा देंगे और सूत्र हमारा बन जाएगा ई बराबर सिग्मा गुणित ए गुणित टी का पावर फोर। अच्छा, अगर पिंड की सतह का संपूर्ण क्षेत्रफल जो है ए है, तब समीकरण जो दो है उसमें ए फिर से लगा देंगे तो ये पिंड की ए क्षेत्रफल से विकिरित ऊर्जा का मान निकल जाएगा। किसी पिंड की ए क्षेत्रफल से विकिरित कुल ऊर्जा का मान निकल जाएगा। तो ये क्या होगा, ई बराबर एप्सिलॉन सिग्मा ए गुणित टी का पावर फोर। तो ये इस तरह से ये चार सूत्र बनते हैं। जो मूल सूत्र है वो समीकरण नंबर एक है, जो प्रति एकांक क्षेत्रफल और प्रति सेकंड उत्सर्जित विकिरण ऊर्जा के लिए वो सूत्र दिया जाता है। अगर आप उसमें प्रति एकांक क्षेत्रफल ना करना चाहें, किसी क्षेत्रफल के लिए हम करना चाहें तो उसमें ए लगा सकते हैं। और अगर किसी पिंड के लिए अगर उसको हम इस्तेमाल करना चाहें समीकरण नंबर एक को, तो वहाँ पर एमिसिविटी मतलब एप्सिलॉन आपको लगाना पड़ेगा। तो इस तरह से ये सूत्र को आप अपने तरीके से बना सकते हैं। आपको समीकरण नंबर एक को ही याद करना है और बाकी चीज़ें जो है अपने मन से आप बना के लिख सकते हैं।